बिहार की कटिहार में बदहाल बिचली विवस्ता के हिलाफ 26 जुलाई को लोगों ने उगर बरदेशन किया जिसके बाद बवाल हो गया पुलिस ने हवाई फाइरिंग की गोली लगने से तीन लोग जखमी हो गए थे एक यूवक की मौके पर ही मौत हो गई जबकि दूसरे य पराने पहुंचे मिरे तक सोनु के परिजनों ने पुलिस पर सवाल उठाया भाई ने कहा कि क्या सोनु आतंकवादी था या कोई क्रिमिनल था क्यों पुलिस ने एंकाउंटर की तरह उसके सिर्फ पर गोली चलाई और हत्या की सुर्फ मेरे सामने तो हाई हवाई फै害 रिग किया था अब मेरा भाई जो है छोटा भाई वो देखा है आदमी के ऊपर इसके लिए फिर उसके बाद तब जाकर के फैरिंग लिए घर तो मेरा सर वहां से पांस सब्सक्र है यह लोग जा सरे ल bono चला रहे ते लिगे अधर गाने का नरे कि यह मेरा भाइ कि वहां किस पत्त पत्याना थे भाई या पूल नहीं गया थे जी मैं वहां पे सुईधा एजेंट के तोड़ पे हूँ सुईधा एजेंट का काम करते हूँ सर बेजली भाग में ऑनलाइन प्रोसेस विंग जो भी कनेक्शन बगेर होता है वो सब के लिए तो सर वहां जो है आया तो सोचा कि किसी भी तरह हमको निकाल लिया जाएगा इसलिए वो बाहर में एक साइड में था आडाम से लेकिन पुलीस वाला लोग फाइरिंग कर थे पहले तो हवाई फाइरिंग किये उसके बाद ते लों आदमी पर फाइरिंग किये तो जिसके कारण ज़ए तीन आ हम जब निकले ऑफिस से तो देखे क्या कि कोई हम मेरा परिजन मेरा जानने पहचान वाला ही आजमी कहा कि तुम्हारा भाई जो है यहां कुली लग गया है तो उसका अदम अपने भाई को लिया गोद में आ उसके वाद फिसको ऑस्पिटर लेके गए बदर में काहा गोली पत्राव कर रहा था क्या चिच को लेकर आंदुलान सर वही बिजली के लेकर हो था और सब समस्या को लेकर के सारा समस्या कर अंदुलान महीं ब्लोग गेट पर आता वही बैसुद पड़ी सोनु के मार रेखाए देवी ने अपने दोनों हाथ जोड कर चिला चिला कर बेटे की मौत का इंसाफ मांगने लगी कहा कि मुझे हर हाल में इंसाफ चाहिए अगर हम को इंसाफ नहीं मिला हम खट चाहिए में सभी का दर्वाजा इस पूरे मामले में मिरतक सोनु के परिजनों ने बताया कि वो अपने भाई मोनु को लाने के लिए गया था मोनु बिचली विभाग में ही डाटा ओपरेटर के पत पर काम करता है उसे लाने के लिए सोनु जाही रहा था कि वो भीड का हिस्सा बन गया और पुलिस की गोली का शिकार हो गया। कटिहार मेडिकल कॉलेज में ही इलाज के क्रम में उसकी मौत हो गई। उधर तीसरे घायल मिनहाज को इलाज के लिए सिली गुडी भेजा गया है। उसकी हालत भी गंभीर बताई जा रही है। पुलिस ने हवाई फाइरिंग की लाठी चार्ज भी किया। पुलिस की गोली से ही तीन लोग शिकार हुए है। इसकी आधिकारिक पुष्टी नहीं की गई है। पुलिस ने की गोली से ही ओिए वे है। फूली मिन सेखिकार हुए हैं दो के लाठी दोरान्द में कीघाद भी की एरफशे haave से लीच्पी पुलिस नहीं WHOाधिख भी खब राण्स देंगिशी मिन है। पुलिस पुलिस झुलिस